समाजवादी पार्टी के विधायक हैं महबूब अली। महबूब अली ने एक बात कही है, मुसलमानों की आबादी तेजी से बढ़ रही है, जल्द ही तुम्हारा शासन खत्म होगा। मुसलमानों की आबादी बढ़ने से किनका शासन खत्म होगा? जो कुछ महबूब अली समाजवादी पार्टी के विधायक कह रहे हैं, पहले वो बात शब्दशः सुन लीजिए।
अब प्रतिशत बढ़ रहा है। कान में कहेंगे, झोला डाल के आएँगे और आने वाले वक्तों में समझ लो, अब तुम्हारा राज खत्म हो जाएगा। आबादी बढ़ रही है मुसलमानों की इतनी, और आगे सत्ता में आ जाएँगे। ये काम तो मुगलों के बस की नहीं जो साढ़े आठ सौ साल हुकूमत कर गए, उनकी हैसियत कुछ नहीं हुई। आज गुमराह करके देश को चलाने वाले ये एहसास कर ले कि हिंदुस्तान का आवाम जाग चुका है, पार्लियामेंट ने भी जवाब दिया है और आने वाले वक्त में इंतजार कर ले, 2027 के अंदर आप जाएँगे जरूर।
महबूब अली कहते हैं कि राज तो मुगलों का भी नहीं रहा, 800 साल के शासन के बाद मुगलों का भी शासन गया तो शासन तुम्हारा भी जाएगा। क्यों? क्योंकि मुसलमानों की आबादी तेजी से बढ़ रही है। महबूब अली जो कह रहे हैं बिल्कुल सही कह रहे हैं, लेकिन एक और भी सही बात कही है yogi adityanath ने अभी से कुछ दिन पहले बांग्लादेश में जो वहां की हिंदुओं की स्थिति है उसको लेकर उन्होंने कहा बचोगे तो कटोगे। और इसी बात से जोड़ लीजिए ये जो कहानी कह रहे हैं अली साहब, वो कि आबादी बढ़ेगी तो क्या होगा, तुम्हारा राज नहीं रहेगा। और इसीलिए इस बात की गंभीरता को समझना जरूरी है कि कैसे पाकिस्तान में हिंदू बचे ही नहीं, कैसे बांग्लादेश में हिंदू परेशान हैं, कैसे इसी देश के अलग-अलग हिस्सों में कश्मीर से लेकर बंगाल तक आपको हिंदू परेशान दिखता है। क्यों? क्योंकि जहां-जहां डेमोग्राफिकल चेंज होगा, जहां-जहां एक खास तरह की आबादी जिन मोहल्लों में, राज्यों में, बस्तियों में बढ़ी है, वहां दूसरे लोगों का जीना दुभर है। और यही बात महमूद अली साहब कह रहे हैं। ये जो कह रहे हैं इनकी बात में कोई दिक्कत नहीं है, ये बिल्कुल सच कह रहे हैं। सवाल है कि इनकी बात पर गौर करने वाले लोग हैं कि नहीं है। मैं इसको कोई विवादित बयान भी नहीं मानता हूं। यही इस देश की सच्चाई है, क्योंकि आप ही से अलग हुआ पाकिस्तान, आप ही से अलग हुआ बांग्लादेश, वहां यही बातें सच हुई हैं जो समाजवादी पार्टी के विधायक जी कह रहे हैं। वो होता है कि कई बार आपके दिल के अरमान जबान से बाहर आ जाते हैं, तो ये जबान से कही गई सच बात है। अब सवाल है कि आप इसको कैसे लेते हैं। या तो आप शुतुरमुर्ग की तरह आंखें बंद करके रेत में अपना सर घुसाए रहिए, आपको लगता है कि इससे तूफान टाला जा सकता है। तो मैं आपको बताता हूं कि महमूद अली साहब ऐसा कहने वाले या मानने वाले अकेले आदमी नहीं है। एक संस्था थी भारत में registered PFI, Popular Front of India. Popular Front of India अब देश में प्रतिबंधित कर दी गई देश के गृह मंत्रालय द्वारा, भारत सरकार द्वारा। जब जगह जगह पीएफआई के दफ्तरों पर छापे पड़े दोस्तों, तो वहां से जो तस्वीरें निकली, वहां से जो डॉक्यूमेंट्स निकले, कागजात निकले, उन पर प्रॉपर प्लान था कि 2050 तक भारत में इस्लामिक शासन लाना है। ये कहने को, बात करने को आज शायद आपको मजाक लगेगा, या आप ये बात करने वाले किसी को कट्टरपंथी या सांप्रदायिकता फैलाने वाला बता सकते हो, लेकिन इस बात में दम इसीलिए है क्योंकि ये बहुत सारे देशों में अलग-अलग समय पे हो चुका है। पाकिस्तान, बांग्लादेश, आपसे मैं जिक्र इसीलिए कर रहा हूं कि आप यहां बहुसंख्यक हैं हिंदू, हिंदुओं का मिजाज, हिंदुओं का रहन सहन, सभ्यता, संस्कृति शायद सबको इतना स्पेस देता है, इतनी जगह देता है जहां सब लोग फल फूल सकते हैं, सब अपनी बात, अपनी सभ्यता, संस्कृति और अपनी जनरेशन को आगे बढ़ा सकते हैं। लेकिन पाकिस्तान भी तो हमसे अलग हुआ, बांग्लादेश भी हमसे अलग हुआ। ऐसी कौन सी बात है कि वहां हिंदू परेशान है, पाकिस्तान में हिंदू लगभग खत्म हो गए। इसीलिए इस पर गौर करना जरूरी है। और जब भी डेमोग्राफिकल चेंज की बात होती है तो कुछ लोग इसको कट्टरपंथी, हिंदुत्ववादी, भगवाधारी और जाने क्या क्या कह के, आरएसएस का की कहानी कह के लोग इसको छुपाने की या कम करने की कोशिश करते हैं, दबाने की कोशिश करते हैं। जबकि मैंने आपसे क्या कहा कि आपने सीएए एनआरसी प्रोटेस्ट के दौरान एक बड़ी मुस्लिम पत्रकार के मुंह से सुना होगा कि अभी हमें थोड़े समय के लिए इंतजार करना है, अभी वो बातें नहीं कहनी है जो हम समय आने पर करने वाले हैं। और इसको अरबी में कहते हैं अल-तकिया। अल-तकिया मतलब ये कि आपका जो मिशन है, आप जो करना चाहते हैं, आप लोगों के सामने जाहिर ना होने दें, और जिस वक्त आप ये कर सकें उस समय अपना काम कर लीजिए। ये सब हो चुका है कहां? ऐसे बहुत सारी दुनिया में देश हैं, जगह हैं, जिनकी कहानियां आपको इंटरनेट पर पढ़ेंगे लिखेंगे तो मिल जाएंगी। हाल फिलहाल में एक देश चर्चा में आया है, जो कुछ हिजबुल्लाह के साथ लेबनान में हुआ, एक देश चर्चा में आया लेबनान। लेबनान का इतिहास जब आप पढ़ेंगे तो अभी से कुछ दशक पहले तक, कुछ साल पहले तक, 50 साल 60 साल पहले तक लेबनान हुआ करता था एक ईसाई देश, इजराइल के बगल में बसा हुआ एक क्या ईसाई देश था। और उस समय जब ईसाइयों की संख्या 70% हुआ करती थी और 30% मुस्लिम आबादी हुआ करती थी, वहां भी यही सब कहानी चला कि हमको सरकार में जगह चाहिए, हमको आरक्षण चाहिए, हमको ये चाहिए, वो चाहिए, और बहुत जबरदस्त आंदोलन वहां समय समय पर होते रहे। 30% आबादी, और आज लेबनान में 70% मुस्लिम आबादी है।
जो अन्य आबादी बची हुई है और ईसाई बचे हुए हैं वो करीब, ईसाई अगर लीजिएगा तो वहां 19 से 20 परसेंट ही रह गए हैं। और अब लेबनान महज 50 से 60 साल के अंदर एक इस्लामिक देश बन चुका है। मैंने लेबनान का रेफरेंस इसीलिए आपको दिया कि शायद आप लोगों को पुरानी बात तो याद रहती नहीं है, पढ़ने लिखने की भी आदत नहीं है, तो इसीलिए ताजा तरीन कुछ कहीं से सुन लिया होगा इंटरनेट पर आजकल लेबनान चल रहा है, ताकि सनद रहे, इसीलिए लेबनान बता रहा हूं कि जिस लेबनान में हिजबुल्लाह और इजराइल चल रहा है ना, वो एक ईसाई देश हुआ करता था, ईसाई बहुल देश हुआ करता था, और अब वो इस्लामिक शासन वाला देश है। इसीलिए इस बात को गंभीरता से लेना जरूरी है कि कभी किसी मोहल्ले में, कहीं किसी राज्य में, कहीं किसी राज्य के अलग हिस्से में, अगर झारखंड के संथाल वाले हिस्से में अचानक से आदिवासियों से मुस्लिम आबादी का एक बड़ा हिस्सा शादी करने लगता है, धर्म परिवर्तन करने लगता है, और ऐसे लोग जो बांग्लादेश से आए हुए हैं और जानबूझकर आदिवासियों से शादी कर रहे हैं, और आदिवासियों की आबादी पिछले समय से लेकर पिछले 10 सालों में जो आबादी प्रतिशत थी, आज उसका अनुपात अगर घटा है तो यह सोचनीय विषय है और समय के साथ यह बढ़ता चला जाएगा। अगर पीएफआई के दफ्तरों में ये डॉक्यूमेंट्स मिल रहे हैं कि 2050 तक हम भारत को इस्लामिक राष्ट्र बना लेंगे, तो कहीं तो पीएफआई को कुछ ऐसा दिख रहा है, कहीं तो पीएफआई ने कुछ ऐसा महसूस किया है कि उनको लग रहा है कि ये करने में बहुत ज्यादा समय हमको नहीं चाहिए, 20, 25, 30 साल का समय ही काफी है। इसीलिए मैं कह रहा हूं कि जो कुछ समाजवादी पार्टी विधायक ने कहा है इसमें मुझे कुछ भी विवादित नहीं लगता है। यह व्यक्ति सच कह रहा है, इस व्यक्ति के दिल के अरमान जवान से बाहर आए हैं और वाकई में इस देश में एक बहुत बड़ी आबादी जो कुछ सोचती है ये बस उसका आईना है जो समाजवादी पार्टी के विधायक कह रहे हैं। यह सरासर सत्य है, इस पे कोई हो हंगामा करने और बवाल करने की जरूरत नहीं है। सवाल यह है कि क्या आपको अब भी समझ में आता है कि नहीं आता है? आप इस वाले बयान को कैसे लेते हैं? या तो शुतुरमुर्ग की तरह सोए रहिए या फिर इस पर सोचिए, विचार करिए कि इससे बचने के क्या रास्ते हैं। अगर भारत से पाकिस्तान बांग्लादेश हो जाने के बावजूद भी इस देश में रहने वाली एक आबादी ये सोचती है कि इसको भी आने वाले समय में इस्लामिक मुल्क में बदला जा सकता है और इसमें तमाम नेता, सांसद, विधायक हैं, तो इस देश में सोचना किसको है? बहुसंख्यक आबादी को सोचना है। इसीलिए जब yogi adityanath कहते हैं कि बचोगे तो कटोगे, यही सत्य है, क्योंकि मुगलों के जमाने से लेकर अंग्रेजों के जमाने से लेकर इस देश की बहुसंख्यक आबादी जब जब जातियों में, धर्मों में विभाजित हुई है, मान्यताओं में, क्षेत्र के आधार पर, भाषा के आधार पर बटी है, तब तब हमको बांटना, हमको कमजोर करना आसान हुआ है। इसीलिए मैं महबूब साहब के बयान को बुरा नहीं मानता हूं, ये तो बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, ये अपने लिए अपने हिसाब से, अपने धर्म के हिसाब से अच्छी बात कह रहे हैं। लेकिन सवाल है कि इस देश का बहुसंख्यक समाज या इस देश में जो तमाम बुद्धिजीवी हैं जो केवल जय श्री राम के नारे से आहत होकर इस देश की बहुसंख्यक आबादी को कट्टर बता देते हैं, क्या वो इस बात को मानेंगे? पीएफआई हो या इस समाजवादी पार्टी का विधायक, ये सब लोग तो सच ही कह रहे हैं। वाकई में दुनिया में ये सब हो चुका है। इसीलिए जब yogi adityanath कहते हैं कि जो बांग्लादेश में हिंदुओं की स्थिति है उसको गौर से देखने की जरूरत है, तो इस बात में दम है।